दीपावली में आपने ज़रूर बनाई होंगी मिठाई और छठ पूजा भाई दूज का नारियल रखा हुआ होगा, जो कि रखे रखे सड़ जाएगा या फिर ख़राब हो जाएगा। तो क्यों ना उससे एक ऐसी रेसिपी बनाए जो खाने में भी अच्छी लगे और बहुत दिन तक चले भी। तो बनाते हैं, बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए बनाते हैं आज की recipe. वेट वेट वेट, ये ना आपको बर्फ़ी होगी ना ही लड्डू होगा। ये बहुत ही अच्छी सी रेसिपी है जो आपको मेरी वीडियो देखने के बाद पता चलेगी। बिना स्किप किए मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मैंने इसके इंग्रेडिएंट्स को भी नोट कर दिया है वीडियो के लास्ट में, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। तो ये सारे नारियल हैं जो कि सारे छठ पूजा और फेस्टिवल वाले बचे हैं। और ये चाशनी जो कि मैंने दीपावली के टाइम में शक्करपारे बनाए थे उसकी चाशनी है। अगर आपने उसकी वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने नारियल को स्लाइस में कट कर लेना होगा। तो हम यहाँ पर एक स्लाइसर लिए हैं और इससे हम नारियल को पतला पतला स्लाइस में कट कर लेंगे। आप हमारे इंस्ट्रूमेंट को देखकर ये मत अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि हमारी रेसिपी अच्छी नहीं होगी। यकीन मानिए, आप अगर इसे एक बार बनाएंगे ना तो आप बार बार बनाना चाहोगे। तो हम इसे स्लाइस की में कट कर लेते हैं। और ये बहुत ही आसान सी रेसिपी भी है और ये बिना ताम झाम की बनी हुई भी रेसिपी है। तो हम इसे इस तरह से पतला पतला स्लाइस में कट कर लेंगे और बाकी को भी हम कट कर लेते हैं। तो लीजिए, हमने सारे को पतला पतला स्लाइस में कट कर लिया है और हम एक प्लेट पर थोड़ा सा ऑयल या घी लगाकर ग्रीस कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से लगाइएगा। फिर हम एक बर्तन में चाशनी को ऐड कर लेंगे और इसे कुक करेंगे थोड़ा सा पानी डालकर, ताकि ये जल्दी पिघल जाए। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं और इसे पिघलने तक कुक करेंगे। और इसे ज़्यादा भी कुक करना नहीं है क्योंकि ये चाशनी बहुत अच्छी तरह से पका हुआ है।
अब ये धीरे धीरे पिघलना शुरू हो चुका है। तो हम इस स्टेज पे इसे खुशबूदार बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधी चम्मच इलायची और इसे भी एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। तो ये चाशनी पकी हुई है, फिर भी हम इसे थोड़ा सा चेक कर लेते हैं कि ये अच्छी तरह से कुक हो गया है कि नहीं। तो वही प्रोसेस अपनाना है, एक कटोरी पानी लेंगे, उसे इसमें डिप करेंगे। अगर ये पूरा ऐठन जैसा बन जाए तो हमारी चाशनी रेडी है। तो देखिए ये इस तरह से, तो हमारी चाशनी तो ऑलरेडी रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच किशमिश। अब इसे थोड़ा और जायकेदार बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच किशमिश। तो हमने इसमें एक चम्मच किशमिश ऐड कर दिया है और फिर हम इसमें ऐड करेंगे स्लाइस किया हुआ नारियल और इसे एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि ये अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाए और चीनी इसे अपने में एब्जॉर्ब कर ले। एक दो मिनट कुक करने के बाद हम इसे ग्रीस किए हुए प्लेट पर ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे 10 से 5 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसे हमें ज़्यादा देर तक ठंडा करना नहीं है क्योंकि हमें इसे बर्फ़ी का रूप नहीं देना है। बस ये भुरभुरा जैसा हो जाए ठंडा होने तक, तब तक हम इसे ठंडा करेंगे और इसे चारों तरफ अच्छी तरह से फैला देंगे। अब हम इसे 10 मिनट का रेस्ट देते हैं। अब 10 मिनट हो गया है। अब हम इसे चेक करते हैं कि ये अच्छी तरह से सेट हो गया है या नहीं। तो देखिए ये अच्छी तरह से सेट हो चुका है, ये हल्का भुरभुरा जैसा है। अब हम इसे किसी नाइफ़ की हेल्प से हम आपको नज़दीक करके दिखाते हैं। देखिए ये कितनी अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब हम इसे नाइफ़ की हेल्प से कट कर लेंगे।
अगर आपके घर में भी चाशनी बची हो और नारियल हो तो आप ये मिठाई ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर पर और हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि ये कैसा बना है। और अगर आपको इसकी रेसिपी देखनी है, इसके इंग्रेडिएंट्स के देखने हैं तो आगे इंग्रेडिएंट्स है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा, जो कि सारे इंग्रेडिएंट्स ये हैं। है ना ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और हमें कुछ भी सजेशन करना हो तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you and take care and NAMASKAR.